नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे जिनकी उम्र अट्ठारह प्लस हो गई है और वो कोविड नाइन्टीन का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं। दोस्तों मैं आपको कुछ आसान स्टेप बता देता हूं जिनके द्वारा आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। दोस्तों कोविड नाइन्टीन का रजिस्ट्रेशन बहुत ही आसान है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह रजिस्ट्रेशन अट्ठाईस अप्रैल शाम चार बजे से शुरू हो गया है, तब आप भी जल्दी से जाके रजिस्ट्रेशन करिए। दोस्तों रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले हमें गूगल क्रोम में जाके सर्च बॉक्स में CoWIN dot G O V dot in type करके सर्च करना है। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है एज एटीन प्लस रजिस्ट्रेशन ओपन हो गए हैं। हम भी जाके रजिस्ट्रेशन कर देंगे। इसके लिए हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। नीचे यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो रजिस्टर साइन इन योरसेल्फ और रजिस्टर विद आरोग्य सेतु। हम यहाँ पर register sign in yourself के द्वारा करेंगे, तो इस पर हम क्लिक कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर लिखना है। दोस्तों यहाँ पर नंबर लिखने के बाद गेट ओ टी पी पे क्लिक करना है। दोस्तों ओ टी पी को लिखने के बाद वेरीफाई एंड प्रोसेस पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर बता रहे हैं कि you can register four members with one mobile number. आप एक फ़ोन नंबर से चार मेंबर्स को रजिस्टर कर सकते हैं जिनकी एज अट्ठारह से चौवालीस के बीच में है। दोस्तों अपने आप का रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले हमें रजिस्टर मेंबर पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो फ़ोटो आईडी प्रूफ हमें सेलेक्ट करना है। यहाँ पर हमें Aadhaar card, driving licence, PAN card, passport, pension passbook, N P R, smart card, voter I D, काफ़ी सारे ऑप्शन मिल रहे हैं। हम यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेंगे क्योंकि आधार कार्ड सभी के पास होता है इसलिए, और आधार नंबर एंटर कर देंगे। दोस्तों यदि आपके पास आधार कार्ड किसी कारण से नहीं है तो आप और दूसरा ऑप्शन चूज कर सकते हैं, लाइक पैन कार्ड भी आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पर मैं अपना आधार नंबर डाल दूँगा। आधार नंबर एंटर करने के बाद हमें यहाँ पर नाम एंटर करना है जो कि हमारा आधार कार्ड में लिखा हुआ है। दोस्तों यहाँ पर जो नाम लिखना है वो सेम आधार कार्ड के अनुरूप लिखना है ताकि बाद में वेरिफिकेशन के टाइम पे आपको कोई दिक्कत ना हो। यहाँ पर हमें जेंडर चूज करना है जो कि मेल है। दोस्तों नीचे यहाँ पर हमें ईयर ऑफ बर्थ लिखना है, यानी कि किसी की यदि जन्मतिथि मान लीजिए दोस्तों पाँच जनवरी उन्नीस सौ नब्बे है तो उसको केवल उन्नीस सौ नब्बे ही लिखना है, जबकि मेरी उन्नीस सौ अट्ठानवे है तो मैं उन्नीस सौ अट्ठानवे लिख दूंगा और रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा।
यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गया है और हमें रेफरेंस आईडी भी मिल गई है। दोस्तों इसी तरीके से आप भी अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। दोस्तों इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि सभी को, हम सबको मिलके वैक्सीन लगवाना है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और यदि दोस्तों चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करें। Thank you so much for watching.